प्रियांका चोप्रा की जितनी डिमांद हॉलिवुद में हैं उतनी ही बॉलिवुद में भी जिहां भले ही लंबे समय से प्रियांका किसी हिंदी फिल्म में ना नजर आई हो लेकिन उनके पास फिल्मों की लंबी लाइन लगी हुई है और अब फाइनली प्रियांका करने जा रही है धमाका वो भी ऐसा कि हॉलिवुड से वो सीधे जाएंगे अंतरिक्ष की सेर पर वो कैसे आएए देखते हैं मिस प्रियांका चोप्रा जो इन दिनों बिजी है हॉलिवुड फिल्मों में हॉलिवुड के बिग प्रोजेक्ट्स में लेकिन माधम वहां इतनी बिजी है कि उन्हें बॉलिवुड के लिए टाइंग ही नहीं मिल रहा है मारे मिंद्या आती जरूर है और इनके साथ ये खबर भी आती है कि इस बार वो जरूर को इसी नई हिंदी फिल्म साइन करने वाली है लेकिन वो यहाँ इविंस एटेंस करती हैं वो और फंक्शन्स में शिर्कत करती हैं और फिर से फुर हो जाती है और पीछे छोड़ जाती है प्रियांका के फिल्म में साइन करने की गौसेप्स लेकिन अब फाइनली प्रियांका आपको किसी हिंदी फिल्म में नजर आएंगी वो भी धमाकिदार और शानदार अंदाज में और कराएंगे आपको अंतरिक्ष की सेर जी हाँ गपशब गलियों में हवा जोरो शोरो से चल रही है कि प्रियांगा चोप्रा फिर से बॉलिवुड फिल्मों में धमाका करने जा रही है वो नजर आएंगी कल्पना चावला की बायोपिक में चावला ने हमें अलविदा कह दिया था विस फोट होने से पहले चावला ने शटल में 31 दिन 14 घंटे और 14 मिनट का समय बिताया था और अगले महने से इसकी शूटिंग भी शुरू कर देंगी खास बात ये है कि इस फिल्म को इंटरनाशनल लेवल पर बनाने की तयारी है सोर्स इसका कहना है कि जैसे ही प्रियांका चोपडा भारत वापस आएंगी वेस फिल्म को ऑफिशली अनाउंसमेंट भी कर देंगी दरसर प्रियांका ऐसी फिल्म करना चाहती हैं जिससे उनकी पकड बॉलिवर से लेकर हॉलिवर तक मजबूत हो जाए और कलपना चावला बस भारती नहीं बनकी पूरी दुनिया में फेमस हैं इसलिए प्रियांका इस दमदार बायोपिक को साइन करना चाहती हैं तो बस इंतजार कीचिये इसके ऑफिशिल अनौंस्मेंट का क्या पता सच में हॉलिवर से सीद्या अंतरिक्षली जाए प्रियांका चोपरा Bureau Report, IBC 24 झाल